Kiss for you.
Hello friends, स्वागत है आपका मेरे इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम अपनी company chhodne ki तारीख किस तरह से ऑनलाइन ऐड कर सकते हैं, date of exit किस तरह से हम अपने EPF अकाउंट में ऐड कर सकते हैं अपने smartphone की हेल्प से। तो चलिए वीडियो में आगे जानते हैं। मैं आपको smartphone की हेल्प से किस तरह से हमें date of exit को ऐड करना है वो बता रहा हूँ। इसलिए आपको अपने smartphone में क्रोम ब्राउजर में UAN मेंबर होम पेज को ओपन कर लेना है। इस तरह ओपन कर लेना है। नेक्स्ट आपको ऊपर डॉट्स पर क्लिक करना है, ऑप्शन मेन्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको इस साइट को डेस्कटॉप मोड में ओपन करना है, इसलिए आपको यहाँ पर डेस्कटॉप साइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपकी साइट डेस्कटॉप मोड में ओपन हो जाएगी। उसके बाद आपको जूम कर लेना है इस तरह से। उसके बाद आपको अपना UAN number, password, captcha code enter करके साइन इन करना है। date of exit को किस तरह से ऐड करना है वो मैं आपको बताऊं। उससे पहले आपको बता दूं कि date of exit को ऐड करने के लिए कुछ रिक्वायरमेंट को पूरा करना होता है आपको। तो चले जान लेते वो क्या होती है। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि आपके UAN अकाउंट के साथ आपका आधार लिंक होना चाहिए, आपका aadhaar card का kyc होना चाहिए। दूसरा कि आपके aadhaar card के साथ आपका mobile नंबर भी लिंक होना चाहिए, क्योंकि जब हम date of exit को ऐड करने जाते हैं तब हमें आधार OTP भेजा जाता है, उसी OTP की हेल्प से ही हम date of exit को ऐड कर सकते हैं। तीसरी रिक्वायरमेंट की बात करें तो तीसरी रिक्वायरमेंट यह है कि आपके PF अकाउंट में लास्ट दो महीने से कंट्रीब्यूशन ना होना चाहिए। मतलब कि आपके PF अकाउंट में लास्ट दो महीने से पैसे जमा ना हो रहा हो तभी आप यह कर सकते हैं। अपने EPF अकाउंट में date of exit को ऐड करने के लिए आपको अपने UAN अकाउंट में साइन इन कर लेना है, लॉगिन कर लेना है। नेक्स्ट आपको अगर आपकी सर्विस हिस्ट्री चेक करनी है कि आपने कौन सी company में काम किया और उसमें डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या है और उसमें date of exit पहले से company ने ऐड की है या नहीं, तो उसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर ऊपर देख सकते हो, यहाँ पर लिखा हुआ व्यू, तो यहाँ पर आपको व्यू पर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको सर्विस हिस्ट्री वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस सर्विस डिटेल पेज की हेल्प से आप अपने company की ज्वाइनिंग डेट और company की डेट ऑफ लीविंग यानी कि date of exit को चेक कर सकते हो। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर लिखा हुआ है D O J E P F यानी कि date of joining employ provident fund में, तो यहाँ पर वो ऐड है। उसके बाद लिखा हुआ है D O E E P F यानी कि date of exit employ provident fund में, तो यहाँ पर लिखा हुआ है नॉट अवेलेबल यानी कि date of exit आपकी यहाँ पर ऐड नहीं है। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है D O G E P S यानी कि date of joining employ pension scheme में, तो यहाँ पर एम्प्लॉय पेंशन स्कीम में डेट ऑफ ज्वाइनिंग ऐड है। उसके बाद लिखा हुआ है D O E E P S यानी कि date of exit employ pension scheme में, तो यहाँ पर लिखा हुआ है नॉट अवेलेबल, तो date of exit मेंशन नहीं है, ऐड नहीं है। तो चलिए अब जानते हैं आगे हमें क्या करना है। तो चलिए अब जानते हैं कि किस तरह से हम अपने UAN अकाउंट की हेल्प से अपने PF मेंबर आईडी में date of exit को ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने UAN अकाउंट को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको ऊपर मैनेज ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको मार्क एग्जिट ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब नेक्स्ट स्क्रीन में कुछ पेज इस तरह से आपको शो होगा। तो यहाँ पर लिखा हुआ है सेलेक्ट एम्प्लॉयमेंट, तो यहाँ से आपको अपना PF नंबर यानी मेंबर आईडी को सेलेक्ट कर लेना है, जिस मेंबर आईडी में आप date of exit को ऐड करना चाहते हैं।
मेंबर आईडी को सेलेक्ट करने के बाद आपको मेंबर आईडी की डिटेल्स शो हो गई, company का नाम, last contribution date, date of birth, date of joining. उसके बाद नेक्स्ट आपको सेलेक्ट date of exit वाले ऑप्शन में से सेलेक्ट करना है आपकी date of exit को। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट पर क्लिक करोगे तो आपका जो भी लास्ट महीने का कंट्रीब्यूशन हुआ होगा वो मंथ आपको शो होगा। तो यहाँ पर आपको लास्ट डेट को सेलेक्ट करना है। उसके बाद रीसेलेक्ट date of exit वाले ऑप्शन में से सेलेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर भी आपको उस महीने की लास्ट डेट को सेलेक्ट कर लेना है। अब नेक्स्ट आपको सेलेक्ट रीजन ऑफ एग्जिट के ऑप्शन में से आपका रीजन सेलेक्ट करना है company chhodne का। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट मैं यहाँ पर लास्ट में जो लिखा हुआ है short service any other reason को सेलेक्ट कर लेता हूँ। इस तरह आपको भी सेलेक्ट कर लेना है company chhodne का रीजन। रीजन ऑफ एग्जिट को सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट आपको रिक्वेस्ट ओटीपी बटन पर क्लिक करना है। रिक्वेस्ट ओटीपी बटन पर क्लिक करते ही आपको एक अलर्ट शो होगा। यहाँ पर आपको यस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यस पर क्लिक करोगे तो आपके aadhaar card के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस मोबाइल नंबर पर आपको एक ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर ओटीपी वाले बॉक्स में एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद नेक्स्ट आपको यहाँ पर इस बॉक्स को सेलेक्ट करना है, चेक मार्क करना है। यहाँ पर लिखा हुआ है I have read the below point carefully. उसके बाद आपको नेक्स्ट आपको यहाँ पर नीचे सबमिट बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट बटन पर क्लिक करोगे तो आपको एक अलर्ट शो होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है are you sure you want to update date of exit. तो यहाँ पर आपको अपडेट बटन पर क्लिक करना है। अपडेट बटन पर क्लिक करते नेक्स्ट आपको एक और अलर्ट शो होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है date of exit updated successfully, मतलब कि आपका date of exit update हो चुका है सक्सेसफुली। तो इस तरह से आप date of exit को ऑनलाइन ऐड कर सकते हो। अगर आपको EPF से रिलेटेड और भी वीडियो देखना है तो उसकी प्लेलिस्ट की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और इस तरह के और भी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहे। मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।